Hi guys, welcome back to amplifier connection. तो गाइस कैसे हो? तो आज की वीडियो रहने वाली है अपनी Active crossover passive crossover के बारे में कि भाई इन दोनों के अंदर क्या फ़र्क होता है और कौन सी जगह पे कौन सा crossover लगाना बेटर होता है। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम आज जानेंगे इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको एकदम टनाटन लगेगी, और अगर टनाटन लगे तो भाई लाइक करके ज़रूर जाना है, और जो नए व्यूअर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो भाई चलो शुरू करते हैं वीडियो को। और दूसरी चीज़ कि भाई अगर पीछे से कोई नॉइज़ आ रही है आपको वीडियो में तो प्लीज़ उसके लिए क्षमा करें, क्योंकि ये वीडियो मैं छत पे बैठ के बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ हमारा जो passive crossover होता है उसके बारे में। तो गाइस सबसे पहले आपने ये वाली जो kit है, आपने जो डीजे बॉक्स होते हैं, कैबिनेट होती हैं जो डीजे की जिनमें speaker फिट होते हैं, उनके अंदर आपने ये देखी होगी। या फिर जैसे हमारे छोटे मोटे बॉक्स आते हैं बढ़िया कंपनी के, उनके अंदर भी ये जो kit है ये लगी रहती है। तो दोस्तों इसको हम Network kit बोलते हैं या फिर इसको crossover भी बोल सकते हैं। तो कोई बंदा कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है, तो आप समझ जाओ ये हमारा passive crossover है, ठीक है। ये तीन तरीके के होते हैं, एक मोनो होता है, एक टू वे होता है, एक थ्री वे होता है, ठीक है। तो इनमें सबकी अलग-अलग काम करते हैं अलग-अलग तरीके से। तो जैसे मोनो में हम बात करें तो वो एक स्पेशल frequency के लिए होता है। मान लिया भाई किसी को ट्रेबल के लिए चाहिए तो वो ट्रेबल के लिए हो गया, बेस के लिए चाहिए तो बेस के लिए हो गया, या मिड के लिए चाहिए तो वो मिड के लिए हो गया। टू वे में क्या होता है कि उसके अंदर दो frequency आ जाती हैं, या तो लो होती है या हाई होती है या मिड होती है, मतलब इनमें से दो frequency होती हैं। थ्री वे में क्या होता है कि तीनों कवर हो जाती हैं, लो भी, मिड भी और हाई भी, ठीक है। तो इस तरीके की हमारी ये kit होती है। तो ये किस तरीके से काम करती है वो मैं पहले भी बता चुका हूँ आप लोगों को, काफ़ी पहले भी मेरी इस टॉपिक पे वीडियो आ चुकी है। तो लेकिन अभी Active crossover और passive crossover में थोड़ा सा अंतर समझाना कि भाई कौन सा बेटर है, कौन सा किस तरीके से काम करता है। तो जो ये kit होती है दोस्तों, इसका काम होता है frequency को अलग-अलग करना, ठीक है। मान लिया कि भाई हम कोई मोनो amplifier यूज कर रहे हैं, तो उसके अंदर क्या होगा कि भाई सारी frequency एक सिंगल चैनल से निकल के आती है, ठीक है। जिससे होता ये है कि भाई हम उसके ऊपर मान लिया तीनों चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, बेस के लिए अपना सबवूफर हो गया, या फिर बेस के लिए कोई भी speaker हो गया जो मतलब बेस जो low frequency को प्रोड्यूस कर सकता है, कोई इस तरीके का speaker या हमने सबवूफर या वूफर ले लिया, ठीक है। और मिड के लिए कोई mid range का जो अपना speaker है वो ले लिया और ट्वीटर ले लिया, तीनों चीज़ हमने ले ली। लेकिन जो हमारी frequency है वो आ रही है सिर्फ एक चैनल से, तो उन तीनों स्पीकरों को हम एक ही चैनल पे कनेक्ट करेंगे तो जितनी frequency है वो सारी की सारी एक साथ तीनों स्पीकरों में जाएंगी।
ठीक है, जिससे होता क्या है कि अगर हम उस amplifier के अंदर मिक्सर के थ्रू या किसी प्रीएम्प के थ्रू कोई सिग्नल देते हैं, बेस का, मिड का या high frequency का, तो वो तीनों स्पीकरों में मिक्स हो जाता है, जिससे होता क्या है कि जो हमारी साउंड की क्लैरिटी है या उसको सुनने का जो एक्सपीरियंस है वो बहुत ही भद्दा हो जाता है, मज़ा नहीं आता सुनने में। तो उस चीज़ को कम करने के लिए, उस चीज़ को फ़िल्टर करने के लिए फिर हम network kit का यूज करते हैं, जिससे कि अगर मान लिया कि हम कोई मोनो amplifier यूज़ कर रहे हैं तो उसके बीच में speaker के और amplifier की आउटपुट के बीच में हम network kit लगा देते हैं, जिससे कि जो amplifier से आने वाली आउटपुट है उसको ये तीनों फ्रीक्वेंसियों को अलग-अलग कर देता है। यानी कि बेस के लिए इसके अंदर अलग से कनेक्शन हो जाएंगे, मिड के लिए अलग हो जाएंगे और ट्वीटर के लिए अलग हो जाएंगे। तो दोस्तों जो ये हमारा crossover होता है Passive Crossover, ये अपना मोनो amplifier होता है उसके लिए काफ़ी अच्छा और ज़बरदस्त होता है। हालांकि हम इसको स्टीरियो पे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं, बट मोनो पे और भी अच्छा रहता है। तो अभी हम बात करने वाले हैं जो हमारा Active Crossover होता है उसके बारे में। तो उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में समझाने वाला हूँ, तो ध्यान से सुनना है। और अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो गाइज नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो गाइज ये होता है हमारा Active Crossover, जो कि अपना amplifier होता है उससे पहले लगता है। यानी कि जिस तरीके से हमारा प्रीएम्प काम करता है, यानी कि amplifier से पहले हमारा प्रीएम्प होता है और जो प्रीएम्प की आउटपुट होती है वो amplifier के अंदर दी जाती है और amplifier उसको एम्पलीफाई करके आगे स्पीकरों तक पहुंचाता है। तो सेम काम इसका हमारा जो Active Crossover होता है उसका होता है, लेकिन इसके अंदर जो frequency है वो अलग-अलग होती हैं, समझे। यानी कि प्रीएम्प के अंदर मान लिया कोई भी मोनो प्रीएम्प है या स्टीरियो प्रीएम्प है, तो उसके अंदर जो frequency हैं वो तीनों एक साथ आती हैं, लेकिन हम उन तीनों को भी कंट्रोल कर सकते हैं, पोटेंटियोमीटर से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर Active Crossover के अंदर क्या होता है कि जो frequency हैं वो तीनों अलग-अलग आती हैं। यानी कि अगर हम मिड के लिए यूज़ कर रहे हैं तो जो मिड है वो अलग ही चैनल से निकल के आएगी और उसके लिए हमें एक प्रॉपर amplifier चाहिए होगा अलग से।
यानी कि अगर हम एक amplifier के अंदर मिड दे रहे हैं तो उसके अंदर से सिर्फ amplifier से मिड ही निकलेगी। अगर हम दूसरे amplifier से ट्विटर की जैसे high frequency लेना चाहते हैं तो दूसरे amplifier से सिर्फ high frequency निकलेगी। और तीसरे amplifier से अगर हम बेस लेना चाहते हैं तो जो तीसरा amplifier है वो सिर्फ बेस के लिए काम करेगा। तो ये कुछ इस तरीके से काम करता है। और इसका जो मैंने बताया कि ये बिल्कुल एक जो प्रीएम्प होता है हमारा उसकी उसी तरीके से काम करता है थोड़ा बहुत, ठीक है। और जो हमारा प्रीएम्प होता है उसको भी हम एक Active crossover बना सकते हैं। और मैंने उसका जो तरीका है वो भी मेरी एक दो पिछली वीडियो गई है, उनमें मैंने आपको बताया था कि भाई एक जो प्रीएम्प होता है उससे बेस या फिर ट्रेबल या फिर मिड कैसे ले सकते हैं। लेकिन वो थोड़ा सा अलग होता है इससे, हम बिल्कुल सेम टू सेम तो नहीं कह सकते, वो थोड़ा इससे अलग होता है। और ये किस तरीके से इसके कनेक्शंस होते हैं, किस तरीके से ये काम करता है, वो अपना जो आने वाला है ये Active crossover जल्दी ही आ जाएगा और उसके जो कनेक्शन वनेक्शन है वो सब मैं करके दिखाऊंगा आपको। यानी कि इसके अंदर हम तीन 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 से ज़्यादा चार पाँच छः छः जो हमारे amplifier हैं, छः एम्पलीफायरों को भी इसके अंदर से आउटपुट दे सकते हैं। इस तरीके से ये हमारा काम करता है। और इसके लिए <clears throat> अलग से एक पावर सप्लाई की भी ज़रूरत पड़ती है। जैसे प्रीएम्प में देते हैं हम बारह जीरो बारह या जीरो बारह का कोई भी ट्रांसफार्मर लगाते हैं, तो इसके अंदर भी हमें वैसी ही पावर सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। जबकि जो हमारा passive crossover होता है उसके अंदर हमें कोई भी पावर सप्लाई देने की ज़रूरत नहीं होती, उसके अंदर सिर्फ हमें जो amplifier की आउटपुट है वो देनी होती है। लेकिन यहाँ पे दोनों में फ़र्क क्या हो गया कि वो amplifier से आउटपुट लेता है, जबकि यहाँ पे जो हमारा Active crossover है वो amplifier को आउटपुट देता है। तो इन दोनों में गाइज ये था फ़र्क। और यहाँ पे अब बात कर लेते हैं अच्छे या बुरे की। तो यहाँ पे मैंने बता दिया आपको, अगर आप मोनो यूज कर रहे हैं, मोनो amplifier यूज़ कर रहे हैं, तो भाई देखो जो passive crossover होता है उससे बढ़िया कोई ऑप्शन है नहीं। लेकिन अगर आप यहाँ पे आप स्टीरियो यूज़ कर रहे हैं, स्टीरियो amplifier यूज़ कर रहे हैं, तो उसमें, या फिर जैसे आप फाइव पॉइंट टू वन हो गया, फोर पॉइंट वन हो गया, थ्री पॉइंट वन हो गया, कुछ इस तरीके से amplifier डिज़ाइन करना चाहते हो, इस तरीके का amplifier लेना चाहते हो, तो उसमें जो हमारा ये Active crossover है वो बहुत ही अच्छा काम करेगा। और अगर आपने इसकी क्वालिटी सुन ली, अगर आपको इसको यूज करना आ गया, तो भाई आप मतलब जो ये बकवास amplifier आ रहे हैं ना, इनको सुनना ही बंद कर दोगे, ठीक है। तो ये चीज़ होती है इन दोनों क्रॉसओवर्स में। तो भाई ये थी वीडियो। देखो भाई जितना मुझे पता था और जितना मेरे से एक्सप्लेन किया गया इस वीडियो में तो मैंने कर दिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही Active crossover के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।